मा चंद्र घंटा 30 रहा रहातर का थीसर दिन मा चंद्र घंटा कथा लेकर हम आए हैं मा पार्वती का बिवायत रूप मा चंद्र घंटा है भगवान सी उसे बिवाक के बाद देवी दुर्गा ने अर्ध चंद्र धारड करना सुरू किया मा चंद्र घंटा के चार बाएं हाथों में त्रिशूल, गदा, तर्वार और कमल दर है जबकि उनके चार दाहनी हाथों में कमल का फूल, तीड, धनुष और जब माला है चैत्र नौरातरी के थीसर दिन मा चंद्र घंटा की पूजा अर्चन अकन्नी का विधान है धार्मिक मानता के इंसार मा चंद्र घंटा की बिधियावग, पूजा और प्रत करने से साधक को जीवन में अत्यधिक सक्ती की प्राप्ति होती है और मा भक्तों से प्रशन गोकर उन्हें सांधी और सम्रिथ्थी प्रदान करती है माचंद्रघंटा का स्वरूप अतुन्नी और आलावकिक है माचंद्रघंटा देवी पार्वती का विवाई दुरूप हैवा निर्वेक्ता और साहाज का प्रतीक है और उन्हें चंद्रघंटा चंटिका या रड़ चंटिका की नाम से भी जाना जाता है तीसरे दिन माचंद्र घंटा की नौरात्री के तीसरे दिन माता की पूजा करते समय माता को दूद या दूद से बनी मिठाई और खीर का भोग लगाया जाता है मां को भोग लगाने के बाद दोद का दान भी किया जा सकता है और प्राम को भोजन करवा कर दच्छिड़े दान में दें माताचन्द घंटा को सहत का भोग भी लगाया जाता है तीसरा दिन माता को पलाट को बहुत प्रिय है दोस्तों हमारे चंद्र घंटा माता की कथा गैसा लगा तो कमेंट करके जरूर बताना लाइक तो जरूर करना दोस्तों हमारे चंद्र घंटा माता की कथा कैसे लगा आपको कमेंट करके जरूर बताना लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करना ताक कि मारे चंद्र घंटा माता की जे